नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रभाकर है और आप देख रहे हैं Technical Prabhaker को। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी वैल्यू देने वाला हूं जो आज तक आपको पूरे YouTube करियर में किसी ने न दिया होगा। वो वैल्यू ये है कि आपके चैनल पर आजकल चल रहा है रीयूज्ड कंटेंट वाली प्रॉब्लम, राइट। तो अब रीयूज्ड कंटेंट वाली प्रॉब्लम तो चल रही है, लेकिन जब आपने मेरी वीडियो देखी या किसी और की वीडियो देखी तो उन्होंने कहा अपनी वीडियो में वैल्यू ऐड करो, उसके बाद उन्होंने कहा कि अपनी वीडियो को डिलीट करो, उसके बाद बताया गया कि आप अपनी वीडियो में डिस्क्लेमर डालो, उसके बाद बताया गया कि आप अपनी वीडियो में सोशल मीडिया लिंक डालो, उसके बाद बताया गया कि आप अपने फेस के साथ में अपने वॉइस के साथ में वीडियो अपलोड करो। इन सभी चीज़ों को आज मैं प्रैक्टिकल आपको दिखाने वाला हूं। मेरे पास एक चैनल है जिनके चैनल पर यह सारा काम करना है और ये सारा काम कैसे होगा आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर चलने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को तो सब्सक्राइब करिएगा ही, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। आओ आप मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर चल सकते हो और वहां पर पूरी डिटेल में जानकारी देता हूं। तो जैसा कि आप मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर यहां देख सकते हैं, मैंने यहां पर कंप्यूटर स्क्रीन ओपन कर रखा है और एक भाई साहब का चैनल है जो कि यहां पर देख सकते हैं। मैं अब इस चैनल पर ओपन करता हूं, यूट्यूब स्टूडियो में चलता हूं। जब मैं यूट्यूब स्टूडियो में जाऊंगा तो इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। यहां पर आप देख सकते हैं इनके चैनल पर मैं कंटेंट पर क्लिक करता हूं। कंटेंट पर क्लिक करने के बाद अब मैं आपको दिखाऊं तो इनके चैनल पर यहां पर मैं किसी एक वीडियो को ओपन करता हूं। इस वीडियो को ओपन कर लिया है यहां पर, और इस वीडियो को ओपन करने के बाद अब यहां पर ना आप देख सकते हो सोशल मीडिया की चीजें लिखी हुई है, इनकी वेबसाइट की चीजें लिखी हुई है, लेकिन यहाँ पर डिस्क्लेमर नहीं है। तो डिस्क्लेमर हम एक साथ कैसे लगाएं कि हर बार मतलब लग जाए, एक एक बार लगाएं और सभी वीडियो में लग जाए, ऐसा कैसे हो सकता है, मैं आपको दिखा रहा हूं। तो सबसे पहले एक काम करना है, आपको बैक करना है। जो प्रोसेस बता रहा हूं सेम प्रोसेस आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, बस आपको यूट्यूब स्टूडियो को डेस्कटॉप मोड पर अपने मोबाइल पर ओपन करना है और कुछ नहीं। ये देखो ऐसे क्लिक करना है आपको, यहां पर सिलेक्ट पर क्लिक करना है, टोटल वीडियो सिलेक्ट हो जाएंगी आपकी। उसके बाद एडिट वाला ऑप्शन आ रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद description एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ description पर क्लिक करना है। description पर क्लिक करने के बाद यहाँ लिखा है इंसर्ट एट बिगिनिंग, मतलब कि क्या जो चीज आप ऐड करना चाह रहे हैं अपने description में वो ऊपर ऐड करना चाह रहे हैं या लास्ट में। तो अभी मैं यहाँ पर बिगिनिंग में नहीं करूंगा, यहाँ पर स्टार्ट एट एंड पर क्लिक करूंगा, लास्ट में मैं डालना चाह रहा हूं जो चीजें ऐड करना चाह रहा हूं। तो अब मैं क्या ऐड करूंगा, जो चीजें आपको भी ऐड करनी है और आप कैसे ऐड करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूं। यहां पर ये description है, ठीक है। अब इस description में यहां पर मैं इस तरीके से यहां पर न्यूज पर्पज लिख देता हूं, क्योंकि इनका चैनल न्यूज से रिलेटेड है। आपका जो जिस चैनल जिस चीज से रिलेटेड होगा वो पर्पज आपको लिखना है। ये डिस्क्लेमर होता है कि मतलब हम किसी भी कंटेंट को ऐसा प्रमोट नहीं करते या किसी की वीडियो को ऐसे नहीं यूज करते जो अनलीगल हो, ये होता है डिस्क्लेमर। और कॉपीराइट डिस्क्लेमर ये होता है कि हम फेयर यूज कर सकते हैं under sixty one seven one zero seven में हम किसी भी फोटो का फेयर यूज कर सकते हैं, किसी भी वीडियो का फेयर यूज कर सकते हैं, हमें कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगी। ये होता है जो कि कॉपीराइट डिस्क्लेमर होता है। डिस्क्लेमर दो तरीके के होते हैं, दोनों लगाने होते हैं। बहुत बच्चों की तरह समझा रहा हूं, आप ध्यान से समझ जाओ प्लीज। और अब उसके बाद यहाँ पर दिखा रहा है ना अदर सोशल लिंक्स, तो यहाँ पर इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर ये सोशल लिंक है। यहाँ पर आपको अपनी अपनी लिंक डाल देनी है जो यहाँ पर आपको दिख रहा है, ठीक है। इतना काम आपको करना है। अब इसको ऐसे कॉपी कर लेना, आप ऐसे कॉपी कर लेना। कॉपी कर लिया मैंने। अब यहाँ पर आने के बाद मैं एक टैब इंटर करूंगा दो और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पर जैसे ही मैं पेस्ट करूंगा ना, आपके सामने इस तरीके से ये सारी चीजें देख सकते हो पेस्ट हो गई है, ठीक। ये पेस्ट हो गई। अब मैं यहाँ पर अपडेट वीडियोज पर क्लिक करूंगा और इसके बाद I understand and update video पर क्लिक कर दूंगा। ये फर्स्ट स्टेप था जो कि हम जब कोई अपनी वीडियो अपलोड कर देते हैं उन वीडियो पर कैसे हमें एक बार में सभी डिस्क्लेमर को लगाना होता है, ये फर्स्ट स्टेप बताया मैंने। अभी आपको बताऊंगा जैसे ही ये अपडेट ओपन हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा, उसके बाद सेकेंड स्टेप आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियो में जाकर मतलब पहले से ही लिख सकते हैं, कोई भी चीज़ वो लिखना नहीं पड़ेगा बार बार। आप जब वीडियो अपलोड करेंगे तो पहले से ही लिखा हुआ मिलेगा। वो कैसे? यहाँ पर दोस्तों अभी मैं आपको दिखाऊं कि अपडेट हो चुका है, सभी वीडियो पर अपडेट हो चुके हैं। तो अब एक काम करेंगे, यहाँ पर डैशबोर्ड पर ओपन करूंगा। डैशबोर्ड पर ओपन करने के बाद यहाँ कंटेंट पर क्लिक करूंगा। कंटेंट पर क्लिक करने के बाद मैं एक वीडियो ओपन करता हूं। इस वीडियो को जो अभी सबसे ऊपर वीडियो दिख रही है, इस वीडियो को ओपन करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने जो अभी अपलोड किया है यहां पर डाला हुआ है, सारे चीज यहां पर आ रहा है आपके सामने, ये दिख रहा है दोस्तों। इस चीज को आप नोट कर लीजिए और इस चीज को आपको नोट करके रखना होगा। अब ये चीज जो दिख रहा है यहाँ पर, इसको आप डिलीट करना पड़ेगा क्योंकि इन्होंने अलग से डाल रखा था, इसलिए इन्हें डिलीट करना पड़ेगा। और मैं आपको बता दूं ओवरऑल सारी चीजें बिल्कुल सही हो गई है इनके चैनल पर। इसी तरीके से आपके description में भी आएगा, जैसा कि मैंने अभी अपडेट कर दिया और सभी अब description में ये दिख रहा है। मैं दोबारा से आपको कोई और वीडियो दिखा देता हूं, जिस वीडियो पर अभी नहीं, इस वीडियो पर भी दिखाया था आपको, इस वीडियो पर भी दिखा देता हूं जो description लिखा है। और जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं description आ गया है, बस थोड़ा सा ये ऊपर हो गया, इसको नीचे आप कर लेना जाकर जब टाइम मिले आपके पास, और आपके वीडियो पर लग चुका है डिस्क्लेमर। ये काम हो गया आपको पहला काम जो कि आपको बाय डिफॉल्ट करना होता है। दूसरा काम क्या करना है मैं आपको बताता हूं। जैसे अब मैं आपको अभी बता रहा था कि आप वीडियो अपलोड करें, ऑटोमेटिक पहले से ही लिखा है, वो कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहां पर आपको जाना है अपलोड डिफॉल्ट में। अपलोड डिफॉल्ट में जाने के बाद यहां description में इन्होंने जो लगा रखा है, यहां पर इसको मैं करूंगा डिलीट, और जो अभी हमने कॉपी किया है ना, उस कॉपी करने वाली चीज को पेस्ट करूंगा। तो यहां पर मैं इतने को कर दूंगा डिलीट। डिलीट करने के बाद यहां पर करेंगे पेस्ट, ठीक है, ये हमने पेस्ट कर दिया। अब यहां पर पेस्ट करने के बाद सेव पर क्लिक कर देंगे। अब जब भी कोई भी ये वीडियो अपलोड करेंगे तो इनके चैनल पर बाय डिफॉल्ट ये सेटिंग होकर रहेगी। ये काम आपको अपने चैनल पर करना है जब भी आप कोई वीडियो अपलोड करें या फिर आपके चैनल पर रीयूज्ड कंटेंट आ गया है। अब एक काम और आपको बता देता हूं जो कि आपके चैनल पर होना ही चाहिए। ये देखो, ऐसे आ जाइए डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आने के बाद यहाँ पर आपको योर चैनल पर क्लिक करना है। योर चैनल पर क्लिक करने के बाद जब आपका यूट्यूब चैनल इस तरीके से ओपन होगा, उसके बाद आपको कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करना है। कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। जब को आपको अपने अबाउट सेक्शन में जाकर चेंज करना होता है जो चीजें, वो मैं आपको बता रहा हूं। कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करने के बाद बेसिक इन्फो पर क्लिक करना होता है। बेसिक इन्फो पर क्लिक करने के बाद यहां पर अपने चैनल के बारे में डालना होता है। सारी चीजें इन्होंने लिख रखी है। इन्होंने शायद तमिल या तेलुगु में लिख रखा है, जो कि इंग्लिश में भी लिखना था लेकिन इन्होंने नहीं लिखा है। तो ये चीज ध्यान में रखना है, हमें इंग्लिश में लिखना है। अब उसके बाद अब उसके बाद यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूं, इनके चैनल पर ना एक यूआरएल भी नहीं बना है, जो कि यूआरएल बनाना चाहिए इन्हें। तो यहां पर लिखा है set a custom URL for YouTube channel. तो यहां पर हम क्लिक करेंगे और कस्टम यूआरएल के लिए हम यहां पर क्लिक कर देंगे। कस्टम यूआरएल के लिए जैसे हम क्लिक करेंगे और हमारे सामने ये आप देख सकते हैं ए लिख कर आया, और अभी इस, इस नाम से इनके चैनल पर कस्टम यूआरएल नहीं मिल रहा है गौर न्यूज के नाम से, क्योंकि ऑलरेडी किसी का होगा। तो यहाँ पर कस्टम यूआरएल जो लेना है यहाँ पर ये ले सकते हैं, गौर न्यूज जीरो वन कर सकते हैं या गौर न्यूज जीरो कर सकते हैं। ये कस्टम यूआरएल बन जाएगा और कस्टम यूआरएल यहाँ पर हम सेव कर देंगे, जैसे कि आपको यहाँ पर मैं दिखा दूं। ये मैंने क्लिक कर दिया सेव पर क्लिक। अब इनका कंफर्म कर देते हैं, कस्टम यूआरएल जीरो के नाम से आ जाएगा गौर न्यूज जीरो। जब भी ये लिखेंगे W W W dot YouTube dot com slash C slash Gaur news zero, इनका चैनल ऊपर दिखेगा, सबसे ऊपर दिखेगा। मैं आपको अभी दिखाऊंगा भी। ये कस्टम यूआरएल हमने बना दिया है और अब मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ कस्टम यूआरएल और आपके सामने यहाँ पर इनका चैनल देख लो ओपन हो चुका है, जो कि कस्टम यूआरएल ये होता है। ठीक है, तो ये आपका एक कस्टम यूआरएल हो गया। जब भी आपको अपने चैनल के बारे में किसी को बताना होगा तो ये चीज बता सकते हैं। ठीक है, अब आपको यहां पर जो ये लिखा हुआ है ना चैनल नेम एंड description, तो यहां पर अपने चैनल का नाम आपको डालना होता है जो कि पड़ा हुआ है ऊपर, और description में अपने चैनल के बारे में लिखना है कि आप किस टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं, क्या-क्या चीजें बनाते हैं, वो सारी चीजें आपको डालनी होगी। और यहां पर लिंक जो डाल रखा है इन्होंने सोशल मीडिया का, यहां पर यह भी डालना होगा कि यहां पर यह लिख सकते हैं hello we are providing news, बस इतना ही काफी है। क्योंकि अब आपको बता दूं कि वी आर प्रोवाइडिंग न्यूज ये लिख देंगे और इसके बाद पब्लिश पर क्लिक कर देंगे। और पब्लिश पर क्लिक करने के लिए यहाँ पर जैसे पब्लिश पर क्लिक करेंगे, अब इनका जो अबाउट सेक्शन है वो भी अच्छा हो गया और जो description है वो भी अच्छा हो गया है। और आपको बता दूं मेरे दोस्त, ये काम आपको करना ही करना है अगर आपको अपने चैनल को मोनेटाइज करवाना है। अगली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने चैनल पर जब Monetization के लिए भेज रहे हो या फिर रिव्यू करने के लिए आप देख रहे हो कि YouTube क्या-क्या चीजें देखेगा, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। और अगली वीडियो में ये भी बताऊंगा आपको कि आप अपने वीडियो पर जो मैं बोलता हूं ना वॉच टाइम वाली वीडियो या लॉन्ग वीडियो, दोनों कैसे पता करना है वो भी आपको बताऊंगा। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाना। Thank you so much for join us.